नमस्ते छात्रों, आज हम आपके YouTube channel IndiaOldDays में एक नए वीडियो के साथ हाजिर हैं। इस वीडियो में हम भारतीय इतिहास का काल विभाजन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए छात्रों, हमने इतिहास क्या होता है, इतिहास की क्या परिभाषा है, या फिर इतिहास की जानकारी के कौन-कौन से स्रोत हैं, इन सब के बारे में पहले पढ़ लिया है। और आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे भारतीय जो इतिहास है उसका काल विभाजन, भारतीय इतिहास को कितने कालों में विभाजित किया गया है। तो भारतीय इतिहास को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो हम कह सकते हैं कि स्रोतों के आधार पर भारतीय इतिहास को अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से तीन कालखंडों में विभक्त किया गया है। वो तीन खंड मैंने आपको बताया, प्रागैतिहासिक काल जिसको पाषाण काल भी कहा गया है, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। तो देखिए प्रागैतिहासिक काल क्या है। प्रागैतिहासिक काल के बारे में हम यहाँ पर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन प्राप्त करेंगे, आगे विस्तृत भी विस्तृत भी प्रागैतिहासिक काल के बारे में विस्तृत जानकारी भी आपको देंगे। तो देखिएगा, प्रागैतिहासिक काल का अर्थ होता है इतिहास से पूर्व का युग। इस काल का समय पाँच लाख ईसा पूर्व से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक माना गया है। इस काल में लिखित विवरण नहीं है। इस काल के विषय की जानकारी पाषाण के उपकरणों तथा मिट्टी के बर्तनों व खिलौनों से प्राप्त होती है। इस काल के बारे में जानकारी केवल पुरातात्विक स्रोतों से ही मिलती है। तो पुरातात्विक स्रोत क्या होते हैं, कौन-कौन से हैं, ये सब हमने पहले वाले वीडियोज में आपको बताया, वहाँ देखिएगा। प्रागैतिहासिक काल को पाषाण काल भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस काल के लोगों का जीवन पत्थरों पर ही निर्भर था। अर्थात प्रागैतिहासिक काल के लोग हैं, उनके पास किसी धातु का या फिर किसी मशीनरी का कोई ज्ञान नहीं था। वो लोग पत्थर पत्थरों से ही शिकार करते थे, पत्थरों से ही आ, कुछ भी काटना हो उसको काटते भी थे, सब कुछ वो पत्थरों से ही करते थे। आदिकाल अर्थात प्रागैतिहासिक काल को वैज्ञानिक शब्दावली में प्लाइस्टोसीन अर्थात अभिनूतन युग कहा गया है। अब अगला आता है आद्य ऐतिहासिक काल। तो आद्य ऐतिहासिक काल का समय क्या है? तीन हजार ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व। आद्य ऐतिहासिक काल में लेखक कला के प्रचलन के बाद भी लेख पढ़े नहीं जा सके। इस काल के संबंध में जानकारी पुरातात्विक स्रोतों पर ही निर्भर है। इस काल में लिपि का अध्ययन नहीं किया जा सका।
अर्थात अपन उदाहरण दे सकते हैं हड़प्पा काल की लिपि जो अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। ऐसे ही वैदिक काल, अर्थात वैदिक काल है उसका समय था 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। लेकिन वैदिक काल का जो संकलन है, वेदों का जो संकलन है, वो 400 ईसा पूर्व में हुआ महर्षि कृष्ण द्वैपायन के द्वारा। सिंधु एवं वैदिक सभ्यता आद्य ऐतिहासिक काल से संबंधित हैं और आद्य ऐतिहासिक काल के अध्ययन हेतु पुरातात्विक एवं साहित्यिक दोनों प्रकार के साक्ष्य उपलब्ध हैं, लेकिन पुरातात्विक साक्ष्यों का ही उपयोग हो पाता है। क्यों? क्योंकि वो लिपि है वो लोगों से पढ़ी नहीं गई थी उस समय। ठीक है, अगला आता है ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल का समय क्या है? 600 ईसा पूर्व के पश्चात का काल। तो ऐतिहासिक काल का समय है 600 ईसा पूर्व के बाद का काल। इस काल के अध्ययन हेतु पुरातात्विक, साहित्यिक तथा विदेशियों के वर्णन तीनों प्रकार के स्रोत उपलब्ध हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो जैन, बौद्ध, मौर्य आदि जो भी बाद का जो समय है वो सारा का सारा ऐतिहासिक काल में आता है। ऐतिहासिक काल है छठी शताब्दी ईसा पूर्व से प्रारंभ होता है और ऐतिहासिक काल में पुरातात्विक लिखित साक्ष्य और लिखित साक्ष्यों को पढ़ा भी गया है। अतः ऐसा काल जिसमें लिखित साक्ष्य प्राप्त हुए हैं तथा उन्हें पढ़ा भी गया हो, ऐसा काल ऐतिहासिक काल कहलाता है। तो देखिए छात्रों, हमने यहाँ पर भारतीय इतिहास के काल विभाजन को पढ़ा। दूसरे शब्दों में हम भारतीय इतिहास को अन्य तीन भागों में बांट सकते हैं। वो कौन-कौन से हैं? प्राचीन भारतीय इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। तो मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि सबसे पहले हम प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में सबसे पहले हम पाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हड़प्पा काल को पढ़ेंगे तथा बाद में हम वैदिक काल को पढ़ेंगे। तो धन्यवाद छात्रों, आज हमने यहाँ पर भारतीय इतिहास के काल विभाजन के बारे में पढ़ा। ऐसे ही हम नए नए वीडियोज आपको और दिखाते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे। तो हमारे यूट्यूब चैनल से आप जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियो मिल सकें।